मित्रों, नवंबर फोर्थ वीक से मैंने ये डेली Current Affairs सीरीज जो शुरू की है तो करीब करीब सौ दिन होने को आए इसे, और इसकी टॉपिक वाइज Column बनाकर एक्सेल फाइल में अपडेट करते रहता हूँ जो Mrunal dot O R G slash current पे उपलब्ध है। काफ़ी टाइम से कमेंट सेक्शन में कई स्टूडेंट्स ये रिक्वेस्ट कर रहे थे कि ये जो Current Affairs में हम लोग रोज़ पढ़ते हैं इसकी कोई multi choice question MCQ type की प्रैक्टिस हो तो तैयारी करने में और सुविधा हो। तो आपकी इसी रिक्वेस्ट को गौर करते हुए मैं लेकर आ रहा हूँ Mrunal's Monday weekly current affairs 2020 questions, ताकि अब तक हमने ये नवंबर महीने से लेकर अब तक जो Current Affairs पढ़े हैं उसमें से आपने कितना समझा, कितना रिवाइज़ किया, दूसरे स्टूडेंट्स के सामने आप कितने आगे या पीछे हैं रेस में, ये सब का आप आकलन कर सकें। ऐसी ये टेस्ट सीरीज़ हर सोमवार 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 होगी Mrunal's Monday. इसकी रजिस्ट्रेशन लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है और फ्री अनलॉक कोड यूज़ करें Mrunal dot O R G. खैर अभी मेन मुद्दे पर आते हैं कि सेकंड मार्च मंगलवार के इंडियन एक्सप्रेस में मुझे एग्जाम के लिए काम की चीज़ें क्या लगी। First of all, international relation, defence, cyber security में चाइना का एक हैकर ग्रुप Red Echo, उसने शैडो पैड नाम का Malware अटैक इस्तेमाल किया था और पिछले साल अक्टूबर महीने में Mumbai में जो बिजली चली गई थी उसके लिए वो जिम्मेदार था। भारत चीन के गलवान रीजन में गतिरोध के बाद उन्होंने ये भारत को परेशान करने के लिए हैक किया था और इससे पहले रशिया ने भी यूक्रेन में बिजली बंद करवाने के लिए ऐसे Malware अटैक किए थे। मेरे ख्याल से UPSC में एक आध बार पहले पूछा था वो वाना क्राई एंड पेटिया वो क्या है, वो Malware है, रैंसमवेयर है। तो अभी एक और नया नाम हमने सीखा शैडो पैड, तो ये क्या है, Malware है। तो प्रीलिम के लिए वो जानने की चीज़। और mains में क्या कि जब हम बात करते हैं ICT, e governance, smart metering, smart metering मतलब कि वो बिजली का कितना कंजम्पशन आपने किया, वो मीटर रीडिंग करने के लिए कोई व्यक्ति आपके घर पर आए नहीं, अपने आप ही कंप्यूटर से पूरा नेटवर्क कनेक्टेड हो और कंपनी को पता चल जाए आपने इतनी बिजली इस्तेमाल किया, आपका इतना बिल आता है। तो ये सब कुछ हम जब ऑनलाइन कर रहे हैं तो उसके फ़ायदे भी हैं, तो सामने ऐसी चुनौतियाँ भी हैं कि चाइना, पाकिस्तान, रशिया के हैकर्स उसमें कुछ डिसरप्शन ला सकते हैं। और सिर्फ बिजली चली गई तो ठीक है, पंखा नहीं जलेगा, उतनी ये सिंपल बात नहीं है। आप सोचिए अगर बिजली चली जाए तो उसके चलते शेयर मार्केट में जो पूरा ऑनलाइन ट्रेडिंग होता है, बैंकिंग ट्रांजेक्शन होते हैं, हॉस्पिटल में जो मरीज़ ये पूरी ऑक्सीजन और वेंटिलेटर सिस्टम पे हैं, से लेकर बहुत सारी ऐसी क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर जो कि मैं आ जाए तो भारत देश के जीडीपी को कितनी तकलीफ आप सोचिए। खैर इंटरनेशनल रिलेशन का ही नाम लिया है तो सीधा ही Column में सी राजा मोहन ने आज भारत पाकिस्तान के बारे में Column लिखी है। वैसे तो मुद्दे आप जानते हैं, लेकिन फिर भी कि 2004 में वाजपेयी मुशर्रफ ने एक ट्राईपॉड फ्रेमवर्क बनाया था। ट्राईपॉड मतलब वो कैमरा के नीचे जो स्टैंड रहता है और उसके तीन पैर होते हैं, तो इधर भी तीन पैर थे कि पहला पाकिस्तान क्रॉस बॉर्डर वायलेंस, सीमा पार से हिंसा आतंकवाद उसको कम करेगा, भारत कश्मीर के मसले पर कुछ समझौते की बात करेगा, and third is confidence building measures, विश्वास संपादन के लिए कुछ और काम किए जाएंगे। मान लीजिए कि ठीक है ये वाले बॉर्डर एरिया से हम अपने हंड्रेड सोल्जर पीछे ले लेंगे, आप अपनी इतनी चौकियाँ बंद कर दीजिए वगैरह। तो ऐसा ये ट्राइपॉड फ्रेमवर्क तो था, लेकिन सफल नहीं रहा। फिर 2019-20 में ये जो आर्टिकल 370 रिमूवल, उसके बाद पाकिस्तान सोच रहा था कि हम लोग यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में ये चीन की मदद से इसके खिलाफ कुछ रेजोल्यूशन पास करवाएंगे वगैरह, लेकिन वो सफल नहीं रहे क्योंकि रशिया और वेस्टर्न कंट्रीज़ ने भारत को सपोर्ट किया। दूसरा, पिछले कुछ वर्षों से भारत ने ये फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स यानी एफ संस्था में अपने डिप्लोमेट्स की फील्डिंग लगाई है, जिसके चलते एफ मेंबर्स में पाकिस्तान के प्रति काफ़ी नेगेटिव एटीट्यूड डेवलप हो चुका है। पाकिस्तान कई महीनों से ग्रे लिस्ट में है। ग्रे लिस्ट से ऊपर की डेंजर कैटेगरी होती है ब्लैक लिस्ट, जैसे नॉर्थ कोरिया और ईरान। तो अगर वो ब्लैक लिस्ट में आ जाए तो फिर वहाँ पर ये एफ मेंबर देश के जितने भी bank, N B F C, insurance, pension company, foreign investor ऐसे देशों में इन्वेस्ट नहीं कर सकते, ऐसे सब रिस्ट्रिक्शन लग जाएंगे। तो बहुत सारे फॉरेन इन्वेस्टर अभी से सोच रहे हैं कि ये पाकिस्तान अभी ग्रे लिस्ट में है, पता नहीं ब्लैक लिस्ट में चला जाए, तो इस चिंता में वो पाकिस्तान में जो पहला इन्वेस्टमेंट करते थे उससे बहुत कम कर दिया है, जिसके चलते पाकिस्तान की Economy और कमज़ोर हो रही है। तो अब उन पर प्रेशर बन रहा है और इन्हीं सब के चलते और फिर ये सर्जिकल स्ट्राइक जो भारत सरकार द्वारा किए गए, तो अभी कुछ दिनों पहले जो पाकिस्तान और भारत ने तय किया है कि हम सीज़ फायर के एग्रीमेंट का सम्मान करेंगे, एलओसी का सम्मान करेंगे, तो इन सब चीज़ों को हमने उस परिप्रेक्ष्य में देखना चाहिए कि पाकिस्तान की वैसे भी हवा टाइट हो चुकी है, इसलिए वो अभी लाइन पे धीरे धीरे आ रहे हैं। खैर हवा टाइट हो चुकी है ये तो कोई भाषा प्रयोग सही नहीं है मीन्स में लिखने के लिए, इंटरव्यू में बोलने के लिए, इसलिए राजा मोहन की जो ओरिजिनल Column है अंग्रेजी वाली, आप वो आराम से पढ़े और अपनी इंग्लिश को बेहतर करें। बाकी तो पेज वन पर वही सब कोरोना से लेके वेस्ट बंगाल चुनाव की बॉल बाय बॉल कमेंट्री जारी है। आगे बढ़ते हैं पेज टू थ्री फोर फाइव पे एग्जाम के लिए कुछ काम का नहीं। पेज सिक्स कॉलम्स में भी आज एग्जाम के लिए कुछ काम का नहीं। एक तो कैसे नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल में वो अपील करने में तीन तीस दिन के बाद किया जाए तो उसे रिजेक्ट करते हैं वगैरह की कल जो हमने मैटर देखी थी उसी पर Column. हालांकि प्रीलिम के लिए एक नया फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन कि 2010 में नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की स्थापना करने पर भारत ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बाद तीसरा ऐसा देश बना जहां पर ऐसी क्वाजाई जुडिशियल बॉडी है एनवायरनमेंट केस हियरिंग के लिए। दूसरा Column आसाम, केरला, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल में अलग अलग चुनाव के बारे में जो काम का नहीं। तीसरा Column कैसे बिहार के कॉलेज टीचर्स को बॉलीवुड डांस करने पर सस्पेंड किया, लेकिन कटाक्षपूर्ण रूप से लिखा गया तो एग्जाम के लिए बहुत काम का नहीं। बड़े Column में प्रताप भानु मेहता तो भारत पाकिस्तान चीन के रिश्तों में सुधार के बारे में, लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कोई जोरदार मुद्दे नहीं, उनकी सब घूम फिर के बातें, वही सब सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट और खैर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ मज़ेदार नहीं इसमें। दूसरा बड़ा Column है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी। मित्रों अभी 2020 की एग्ज़ाम साइकिल कोरोना के चलते लेट चल रही थी, तो जनवरी 2021 में mains का पेपर हुआ, उसमें एक प्रश्न ऐसा पूछा था, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी से सस्टेनेबल डेवलपमेंट में कैसे मदद मिलेगी, आप चर्चा कीजिए। तो वो क्वेश्चन का टोन कैसा है कि आपने प्रशंसा करनी है कि ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में ये सब ऐसे इंक्लूसिव ग्रोथ होगा, एजुकेशन फॉर ऑल और उससे प्रोडक्टिव जॉब और वोकेशनल स्किल वगैरह। तो मतलब सरकार की जो कोई नीति बनती है तो उसकी प्रशंसा करो, इस टोन में ही ज़्यादातर तो प्रश्न दिखते हैं। अभी यहाँ पर एक Column आया है कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में बच्चों को खेलने के लिए प्ले ग्राउंड्स, खेलकूद के मैदान होने चाहिए, ऐसा कुछ लिखा ही नहीं और फिर पूरा नेगेटिव टोन में जा रहा है। तो नेशनल एजुकेशन की खामियां बताइए। कुछ खामियां तो हमने विन ट्वेंटी सी एस पी सीरीज़ में देख ली थी। अभी इनके पास Column में लिखने के लिए कुछ नया नहीं हो तो वही पुराने गड़े मुर्दे उखाड़ के वापस देखो पिछले साल की और उसमें ये था वो था, भाई छोड़ो इसको, आगे बढ़ो। पेज सेवन राजा मोहन की Column भारत पाकिस्तान देख लिया। दूसरी Column है कि वैक्सीन डिस्ट्रीब्यूशन, लेकिन उसमें भी जाने लायक कोई खास बात है नहीं, यही प्रशंसा की कैसे सरकार ने ये टू फिफ्टी रुपीज़ का डोज रखा है तो प्राइवेट सेक्टर वाले नहीं तो लूट मचा लेते, ये सब अच्छा हुआ है। और भारत सरकार ने क्योंकि वैक्सीन डिस्ट्रीब्यूशन अपने हाथ में रखा है तो इससे ये फ़ायदा होगा कि अगर कोई एडवर्स इवेंट्स हो, मतलब वैक्सीन लेने पर आपको कुछ नेगेटिव रिएक्शन आ गया तो उसका सब रिपोर्टिंग सेंट्रलाइज तरीके से हो सके हो सके वगैरह वगैरह। Third column is about M J Akbar and Priya Ramani और मी टू मूवमेंट, लेकिन वो तो हमने देख लिया था, इसमें वही सब बातें रिपीट हो रही है। पेज एट राशि भविष्य काम का नहीं। पेज नाइन स्वच्छ भारत मिशन और उसका फेज़ टू, वो अभी कैबिनेट उसका फंडिंग अप्रूव करे, सेलिएंट फीचर अप्रूवल करे, उसकी राह देखी जा रही है। तो अभी वो जब अप्रूव करेंगे तो वापस न्यूज़ और Explained Series आएगी, तब हम पढ़ेंगे, अभी नहीं पढ़ेंगे। दूसरी चीज़ स्वच्छता सर्वेक्षण। ये स्वच्छ भारत मिशन में अलग अलग सिटी एरिया कितना बेहतर कर रहे हैं उसके लिए ministry of housing and urban affairs, मकान और शहरी मामलों का मंत्रालय, वो सालाना ऐसा एक सर्वेक्षण करता है। तो ऐसा सर्वेक्षण हो रहा है या हो गया है और आगे रिपोर्ट भी आएगा, तो जब रैंकिंग आएगा तो हम देखेंगे। अभी जानने लिए यही कि सिटी का रैंकिंग होता है, उसमें एक चीज़ होती है O D F, open defecation free. फिर दूसरा होता है ओ डी एफ प्लस, मतलब लोग खुले में शौच नहीं जा रहे हैं एंड प्लस जो शौचालय टॉयलेट्स बनाए गए वो भी सही से रख रखाव हो रहा है, maintenance done properly. Third stage होता है O D F double plus, यानी कि सीवेज सिस्टम, गटर व्यवस्था भी सही से काम कर रही है। फिर अलग से वो देखते हैं गार्बेज फ्री रेटिंग है कि नहीं। फिर ये कुछ नए दिव्य यानी प्लेटिनम, अनुपम यानी गोल्ड, उज्ज्वल यानी सिल्वर वगैरह रैंकिंग दिए जाएंगे। ये स्वच्छ भारत सर्वेक्षण जो 2016 में शुरू हुआ तो पहली बार मैसूरू को इनाम मिला था। उसके बाद जो 17, 18, 19 में इंदौर को कंटिन्यूसली अवार्ड मिला था। तो अभी 20 का रिपोर्ट जो कुछ समय में आना चाहिए, किसको मिलेगा वो देखना रहेगा वगैरह बातें।
पेज टेन, पॉलिटी के समाचार फेडरलिज्म यानी संघवाद या संघीय प्रणाली। आप जानते हैं ऑल इंडिया सर्विसेज, अखिल भारतीय सेवाएं तीन है, IAS, IPS and Indian forest service. तो उनके ऑफिसर्स को पर्टिकुलर स्टेट कार्डर अलॉट किया जाता है, तो उनकी पूरी नौकरी मतलब वो राज्य के अंदर अलग अलग जगह पर होगी और राज्य सरकार उनके इधर उधर ट्रांसफ़र, प्रमोशन वो सब देती रहेगी और बीच बीच में उनको सेंट्रल डेप्यूटेशन केंद्र सरकार के कुछ मंत्रालयों में प्रतिनियुक्ति के लिए भी भेजा जाता है। कुछ समय पहले वेस्ट बंगाल में किसी बीजेपी नेता के कार्यक्रम में धमाल हुई थी, लेकिन वेस्ट बंगाल स्टेट कैडर के आईपीएस ऑफिसर्स ने सही से बंदोबस्त नहीं किया, ऐसा कुछ लगा सरकार को। तो ऐसे कुछ आईपीएस ऑफिसर्स को सबक सिखाने के लिए, पनिश करने के लिए शायद केंद्र सरकार ने उनका डेप्यूटेशन पे उनको वापस बुलाते हैं और सेंट्रल गवर्नमेंट के कोई ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट हो वहाँ पर बैठो ऑफिस में, ऐसा सरकार, केंद्र सरकार कुछ सोच रही थी। तो वहीं से ये मुद्दा चला कि क्या केंद्र सरकार मन चाहे तब स्टेट कैडर से आईपीएस ऑफिसर को हटा के अपने पास बुला सकती है कि नहीं। इसमें इंडियन पुलिस सर्विस रूल्स 1954 का ये कहना है कि केंद्र सरकार जब आईपीएस ऑफिसर्स को ट्रांसफ़र डेप्यूट करना चाहती हो राज्य सरकार के अंडर से लेके अपने किसी सेंट्रल डिपार्टमेंट, गवर्नमेंट कंपनी वगैरह में, तो उस वक्त उस पर्टिकुलर स्टेट गवर्नमेंट का कॉन्करेंस, अनुमति, सहमति लेना की कोशिश होनी चाहिए। लेकिन अगर स्टेट गवर्नमेंट मना कर दे, if state government disagrees then union's decision will be final. तो अल्टीमेटली मतलब केंद्र सरकार का निर्णय सर्वोपरि होगा। अभी सुप्रीम कोर्ट में ऐसी कोई याचिका गई थी कि ये सही है नहीं है, तो सुप्रीम कोर्ट ने कि जो नियम है वो सही है, यानी केंद्र सरकार को ये सब पावर दिए गए हैं वो सही है। पॉलिटी में उत्तर प्रदेश विधानसभा ने एक नया कानून पास किया, prevention of property defacement bill. Defacement मतलब गंदा कर देना, सरकारी या निजी संपत्ति पर जो दीवारें होती है, कोई भी पोस्टर लगा दे, अपने बड़े-बड़े बैनर और स्लोगन पेंट करवा दे तो दीवारें गंदी हो जाती हैं। अब से कोई पकड़ा गया तो उसको एक साल तक की जेल और एक लाख तक का जुर्माना हो सकता है। अब ये जनरल नॉलेज के लिए ये प्रश्न नहीं कि कौन से राज्य में ऐसा हुआ या कितना जेल या फाइन, लेकिन ये ऐसा दर्शाता है कि सोचो इस तरह से दीवारें गंदी करने की प्रवृत्ति वो कितनी हद तक फैल चुकी होगी कि उस पर एक साल की जेल और एक लाख का जुर्माना लगाना पड़े। So when we talk about Swachh Bharat, तो स्वच्छ भारत का मतलब सिर्फ इतना नहीं है कि कूड़ा कचरा नहीं होना चाहिए और लोग खुले में शौच नहीं करने चाहिए। स्वच्छ भारत का मतलब है कि उसको एक स्टेज और आगे लेकर सुंदर भारत तब बन सकता है कि हवा भी साफ हो, दीवारें भी साफ हो, देखने में भी हर चीज़ साफ़ सुथरी लगे, तभी हम भारत में और टूरिज़्म को प्रमोट कर सकते हैं और उस मदद से विदेशों से सैलानी आए और हमारी Economy को फ़ायदे वगैरह। आगे पेज इलेवन Explained Series, एक तो वैक्सीन डोज कैसे बुक करना है और कोमॉर्बिडिटी की लिस्ट वो तो हमने पढ़ ली थी। दूसरा, भारत में ये जो वैक्सीन दी जा रही है उसमें कुछ अट्ठाईस दिन पर दूसरा डोज लेना है, लेकिन कुछ इंटरनेशनल स्टडी से पता चला कि दूसरा डोज अट्ठाईस दिन के बदले तीन महीने बाद भी दो तो भी इम्यूनिटी बरकरार ही रहती है। तो विशेषज्ञ ये कह रहे हैं कि भारत में हमने 28 डेज़ के बदले उसको थ्री मंथ्स या ऐसा कुछ करना चाहिए, उससे फ़ायदा क्या होगा? पहला डोज बहुत सारे लोगों को मिल जाए instead of the present approach की जहाँ पर एक ही आदमी को दो डोज देने के चक्कर में हम लोग तीन महीने में शायद आधी आबादी कवर कर पाए। तीसरी Explained Series है फूड सिक्योरिटी एक्ट में गरीबों को जो कवरेज मिल रहा है उसको कम किया जाए, वो तो पहले भी कल भी पढ़ा था, उससे पहले भी पढ़ा था, नया जाने को कुछ नहीं। पेज ट्वेल्व वर्ल्ड न्यूज़ में एक समाचार एथिक्स, कोई बड़े बड़े देश के प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति corruption and abuse of power, भ्रष्टाचार और सत्ता का दुरुपयोग, उसमें कन्विक्ट हुए हों, आरोपी दोषित हुए हो। ब्राज़ील की प्रेसिडेंट डिल्मा रुसेफ, उसको इम्पीच किया गया कि आपने ये सब करप्शन या अब्यूज़ ऑफ पावर किया। दूसरी साउथ कोरिया की प्रेसिडेंट पार्क ग्यूएन हाई, जिसको शायद 25 साल की जेल हुई। 2011 में फ्रांस के भूतपूर्व प्रेसिडेंट जक्कीस चिराग को भी तीन साल की जेल हुई। और अभी ये लिस्ट में लेटेस्ट नाम आया फ्रांस के एक्स प्रेसिडेंट निकोलस सार्कोजी की चुनावों में उन्होंने अवैध रूप से चंदा लिया और जजों को भी रिश्वत खिलाई और ये सब के चक्कर में उनको करीब तीन साल की सज़ा होगी। तो ये सब क्या दर्शाता है? पहला, corruption and abuse of power ऐसा नहीं कि ये म्यांमार, नेपाल या थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में ही होता है। फ्रांस जैसे देश जहाँ पर education, human development, awareness about civic rights, ये सब बहुत बेहतर है, तो उधर भी ये होता है। विच शोज़ कि greed and lust of power, पैसे और सत्ता की लालच, वो सभी देशों में प्रचलित है। और दूसरा, जब प्रेसिडेंट खुद गलत काम कर रहे हो तो उनके सबॉर्डिनेट ऑफिसर्स और मिनिस्टर से हम क्या ही एथिकल कंडक्ट की उम्मीद रख सकते हैं। तो ये सब एथिक्स करप्शन की बोल बच्चन में एग्जाम्पल में कुछ लिखना हो, क्योंकि हमेशा सिर्फ करप्शन करप्शन आप हवा में बात करेंगे, but you also have to cite some examples, particularly ऐसे एग्जाम्पल जो प्रूव हो चुके। आगे बढ़ते हैं, पर्सन इन न्यूज़ टाइप के समाचार में गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स, वैसे तो बहुत सारे अलग अलग शोज़ और मूवीज़ को मिले, पूरी लिस्ट हम करने बैठे तो cost benefit is not so great. एक दो जानने लायक क्या है, क्लोई जाओ जो पहली एशियन अमेरिकन महिला है जिसको निर्देशक डायरेक्शन वाला अवार्ड मिला है, और दूसरे चैडविक बोजमैन जो एवेंजर मूवी में ब्लैक पैंथर का रोल किया था और शायद पिछले साल देहांत भी हुआ, उनको एक कोई दूसरी मूवी ब्लैक बॉटम के लिए best actor motion picture drama का अवार्ड मिला है। ये वर्ल्ड न्यूज़ में ही Economy के एक समाचार। मित्रों, कुछ सालों पहले Circular economy कंसेप्ट प्रचलित हुआ था, यूरोपियन यूनियन में भी और भारत में नीति आयोग ने भी रिपोर्ट बनाया था। सर्क्रिय Circular economy, चक्रीय अर्थतंत्र, कुल मिलाकर मुद्दा ये है कि प्रोडक्ट्स को रिसाइकल किया जाए, प्रोडक्ट की लाइफ साइकिल को बढ़ाया जाए, ताकि जो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट वगैरह हो रहा है वो कम हो और साथ ही साथ नए जॉब्स क्रिएट हो वगैरह। हम पाते हैं कि बहुत सारे इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस हम यूज़ करते हैं, mixture grinder, toaster, fridge, mobile, TV. तो Circular economy का एक कंसेप्ट ये है कि ये सभी जो ऐसे संसाधन हैं उसकी life cycle, repair, reuse, refurbishment उसको और बेहतर किया जाए ताकि इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट जनरेशन थोड़ा कम हो। लेकिन मॉडर्न इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस में क्या-क्या चुनौतियाँ होती है, उसको रिपेयर करना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि वो स्क्रू लगाने की जगह ग्लू या रिवेट या वेल्डिंग से ही चिपका देते हैं, तो उसको बिना तोड़े आप खोल ही नहीं सकते और तोड़ के खोलेंगे तो रिपेयर कर नहीं सकते, वापस जोड़ नहीं सकते। कई बार ये मिक्सचर ग्राइंडर वगैरह ऐसे होते हैं कि एक दो साल बाद बिगड़ गया तो उसका कोई स्पेयर पार्ट ही नहीं मिलता। थर्ड, बहुत ही सस्ती किस्म के प्लास्टिक के मटेरियल पुर्जे लगाए जाते हैं तो वो समझिए दो साल में बंदी हो जाए। तो यूरोपियन यूनियन ने ये सब पे गौर करते हुए एक फ्रेमवर्क बनाया, Right to repair, दुरुस्त करवाने का अधिकार, कि जो भी कंपनियां यूरोपियन यूनियन में refrigerator, washer, hair dryer, TV वगैरह बेचेंगी, उन्होंने ये सुनिश्चित करना होगा कि उनके ये जो अप्लायंस है वो दस साल तक रिपेयर किए जा सके, ऐसी सुविधा होनी चाहिए। तो उसके लिए उन्होंने दस साल तक उसके स्पेयर पार्ट मुहैया कराने होंगे, सब इंस्ट्रक्शन मैनुअल बनाकर पब्लिक डोमेन में रखने होंगे कि ऐसे प्रोडक्ट डिसअसेंबल होता है और रिपेयर होता है, ताकि अगर कंपनी के खुद के वारंटी वाले लोग ना भी हो तो दूसरे प्राइवेट सेक्टर के रिपेयरमैन भी उसको देख के सीख के कर सके। तो इससे फ़ायदा क्या होगा, इलेक्ट्रिक वेस्ट जनरेशन में कमी आएगी और शायद इनडायरेक्टली चाइना के साथ उनकी जो ट्रेड डेफिसिट उसको भी वो कम कर सके, क्योंकि चाइना का माल तो फिर ज़्यादातर बिक ही नहीं पाएगा दस साल की वारंटी की अगर आप बात कर रहे हैं। खैर आगे बढ़ते हैं, पेज थर्टीन Economy. RBI ने एक रिपोर्ट जारी किया स्टेट ऑफ Economy, अर्थतंत्र की हालत क्या है। तो अभी हमने कुछ एक दो दिन पहले देखा था क्वार्टरली जीडीपी ग्रोथ वो करीब पॉइंट फोर परसेंट आ गया, तो क्या घी दूध की नदियाँ बह रही है? तो RBI रिपोर्ट कह रहा है नहीं बह रही। It is a shallow and slow recovery. ये अक्टूबर दिसंबर पीरियड तो वैसे भी वो दिवाली उसके बाद क्रिसमस तो थोड़ा लोग शॉपिंग करते होंगे, लेकिन वो कह के ये बोल देना कि सब ठीक हो गया है difficult. The animal spirit is missing. ये British economist John Maynard Keynes ने कंसेप्ट दिया था, एनिमल स्पिरिट, पशु भावना। ये कुछ ऐसा कि पशु जो काम करते हैं तो वो क्या कोई बहुत सोच समझ के डिसीजन मेकिंग से करते हैं? नहीं, उनके जो इमोशंस होते हैं या उनकी जो हंगर, लस्ट, बेसिक डिज़ायर्स, उस हिसाब से वो एक्शंस लेंगे। तो उसी तरह जब हम कहते हैं इन्वेस्टर्स एंड कंज्यूमर, तो क्या वो सभी लोग ये शेयर मार्केट का ऐसा ग्राफ दिखता है और ये प्रोडक्ट का ऐसा प्राइस है तो वो बहुत ही रैशनली उसको डिसाइड करते हैं। वहाँ पर भी कहीं ना कहीं उनके दिमाग में एनिमल स्पिरिट, उनको लगता हो, भावना हो, आवेश हो, साइकोलॉजिकल एक अर्ज आ जाए कि हाँ इसमें इन्वेस्ट करता हूँ और ये तो शेयर ऊपर ही जाएगा, या ये प्रोडक्ट खरीदता हूँ ये तो मुझे बहुत पसंद है, भले महंगा हो या सस्ता। तो RBI का कहना है कि भारत की Economy में अभी ये एनिमल स्पिरिट इज़ मिसिंग और जब तक वो आएगा नहीं तब तक ये सब रिकवरी थोड़ी मुश्किल है। उन्होंने ये भी पाया कि होम लोन में जितना ग्रोथ आना चाहिए वो कम हुआ है, तो उस हिसाब से मकान नए कम बनेंगे तो स्टील सीमेंट इंडस्ट्री को चुनौती। बैंक बड़े बड़े उद्योगपतियों को लोन देने से डर रहे हैं बिकॉज ये माल्या नीरव मोदी टाइप के केस और उसके बाद भी कोरोना में कि वो वापस पैसा करेगा कि नहीं, ये सब चुनौतियाँ। और चौथा 2021 का Budget तो हमने आगे देखा था कि उसमें बहुत ज़्यादा घाटा है और फिर सरकार उतना पैसा कर्ज में लेगी। तो जब भी ऐसी फिजल डेफिसिट बढ़ जाती है राजकोषीय खाद, तो वो जितना पैसा सरकार कर्ज में ले रही है तो माना जाता है कि उसके चलते महंगाई और बढ़ेगी, क्योंकि सरकार वो पैसा किसी को सैलरी में सब्सिडी में देगी, वो जाके बाजार से और ऑनियन खरीदे, डिमांड बढ़ जाए, if sufficient not onion available ना हो, सप्लाई आपूर्ति पर्याप्त नहीं हो तो महंगाई हो जाए। लेकिन RBI का ये कहना है कि ये चीज़ नहीं होगी, क्योंकि ज़्यादातर Budget ने जो बताया है वो ऐसे खर्चे हैं कि capital expenditure, infrastructure creation, road, highway, energy, ये सब के लिए। तो माना जाता है कि उस पर अगर पैसा ज़्यादा खर्च भी हो तो वो कोई ऐसी योजना नहीं कि सीधा किसी के बैंक खाते में पच्चीस हज़ार जमा कर दिए और वो जाके दे दनादन शॉपिंग करे। खैर वैसे तो जाने लायक कोई नए मुद्दे नहीं, लेकिन जब भी वी शेप्ड रिकवरी की आप बात करें खासकर निबंध में, तो ये सब भी सोच विचार कर लिख के अपने जवाब को और बेहतर करें। प्लेसेस इन न्यूज़ में नुमालीगढ़ रिफाइनरी, ये असल में भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन की रिफाइनरी आसाम में है, लेकिन अभी उसको किसी और दूसरी कंपनियों को वो बेच रहे हैं। खैर तो geography places in news, Numaligarh किधर है, आसाम में है। दो सरकारी बैंक, आंध्र बैंक और कॉरपोरेशन बैंक को केंद्र सरकार ने यूनियन बैंक के साथ मर्ज करवाया था। तो उसका मतलब क्या, अब ये आंध्र बैंक और कॉरपोरेशन के जो भी बोर्ड होंगे, ऑफिस होगी, वहाँ पर यूनियन बैंक का लेबल चिपक जाएगा। तो ये हर एक बैंक की ब्रांच होती है, उसको हम आइडेंटिफाई करने के लिए जैसे लोकेशन का पिन कोड होता है वैसे ब्रांच का होता है IFSC code, Indian financial system code. तो स्वाभाविक है आंध्र और कॉरपोरेशन बैंक के अलग अलग होंगे कुछ, लेकिन अब वो यूनियन बैंक का हिस्सा बन रहे हैं तो आगे चल के उसके आईएफएससी कोड को भी चेंज करके U B I N zero eight zero nine ऐसा कुछ होने वाला है। खैर exact numbering is not important, समझना यह है कि मर्जर के बाद ऐसे कोड चेंज हो सकते हैं। पेज फोर्टीन स्पोर्ट्स में आज कुछ काम का नहीं, तो ये था मंगलवार का न्यूज़पेपर।